Hello dosto, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Technical Zain में। दोस्तों, आज के इस video में मैं आप लोगों को बताऊंगा कि आप अपने mobile के Phone Dialer में apna photo या अपनी मनपसंद का कोई भी वॉलपेपर इस तरह से kaise laga sakte hain। यहाँ पर दोस्तों, जब भी आप अपने mobile के इस फ़ोन ऐप को इस तरह से ओपन करेंगे तो आपके Phone Dialer इस तरह से ओपन होगा और आपका photo यहाँ पर इस तरह से दिखाई देगा। और यहाँ पर से दोस्तों आप इस तरह से स्लाइड करेंगे तो यहाँ पर रिसेंट कॉल रहेंगी, उसमें भी आपका photo इस तरह से दिखाई देगा। और यहाँ पर से आप फिर से स्लाइड करेंगे तो यहाँ पर आपके mobile में जितने भी कॉन्टैक्ट हैं वो यहाँ पर आपको दिखाई देंगे और उसका photo भी आपको यहाँ पर से आपका apna photo बैकग्राउंड में इस तरह से यहाँ पर दिखाई देगा, जो देखने में काफ़ी अच्छा लगता है। तो यहाँ पर से दोस्तों आप अपने Phone Dialer में अगर इसी तरह से apna photo या अपनी मनपसंद का कोई भी photo लगाना चाहते हैं तो इस video को लास्ट तक देखते रहिए। तो चलिए दोस्तों video को शुरू करते हैं। तो दोस्तों अपने mobile के Phone Dialer और Contact list में apna photo लगाने के लिए आपको अपने mobile का कोई भी ब्राउज़र को ओपन कर लेना है। जैसे कि यहाँ पर मैं क्रोम ब्राउज़र को ओपन कर लेता हूँ और यहाँ पर आपको गूगल में सर्च करना है V double E S T R I T, V street, ये आपको सर्च कर लेना है। जब आप ये सर्च करेंगे तो आपको ये वाली वेबसाइट मिलेगी वी स्ट्रीट डॉट कॉम। इस वेबसाइट पर क्लिक करके आपको इस वेबसाइट को ओपन कर लेना है। उसके बाद में दोस्तों आपको यहाँ पर सर्च बटन मिलेगा, सर्च बटन पर क्लिक करना है और यहाँ पर आपको सर्च करना है C O N T A C T contact, ये आपको यहाँ पर सर्च कर लेना है। जैसे आप सर्च करेंगे तो यहाँ पर आपको ये वाली पोस्ट मिलेगी, Phone Dialer और Contact list में apna photo kaise lagaen। तो इस पोस्ट पर आपको क्लिक करके इस पोस्ट को ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद यहाँ पर से आपको इस पोस्ट में थोड़ा नीचे जाना है। नीचे जाने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको एक नीले कलर का ये वाला डाउनलोड बटन मिलेगा। इस डाउनलोड बटन पर क्लिक करके आप अपने mobile में एक ऐप को डाउनलोड कर लीजिए। ऐप को डाउनलोड करने के बाद आपके जो mobile का फ़ोन ऐप है इसको आपको यहाँ से हटाकर कहीं भी रख देना है यहाँ पर। और उसके बाद में जो ऐप आपने डाउनलोड किया है ये वाला, इस ऐप को यहाँ से आपको अपने mobile के यहाँ पर लाकर रख देना है। उसके बाद में आपको इस ऐप को ओपन करना है। ओपन करने के बाद यहाँ पर आपको स्क्रीन पर दो तीन बार इस तरह से टैप कर देना है। उसके बाद में दोस्तों यहाँ पर से आपको ओके पर क्लिक करना है। यहाँ पर आपको ये सभी परमिशन अलाउ करनी होंगी, जो भी परमिशन है तो यहाँ पर आप इस पर क्लिक कीजिए, अलाउ कर दीजिए, अलाउ कर दीजिए एंड यहाँ पर से इस पर क्लिक कीजिए, इस पर क्लिक कीजिए, अलाउ कर दीजिए, यहाँ पर से इस पर क्लिक कीजिए और कॉल फ़ोन को इस पर क्लिक करके इसे सेट एज डिफ़ॉल्ट कर दीजिए। उसके बाद में इस पर क्लिक कीजिए और इसे भी सभी ये ग्रीन कर दीजिए। ग्रीन करने के बाद आपको बैक करना है। बैक करने के बाद ये थोड़ा सा प्रोसेसिंग होगी और थोड़ा टाइम लेगा ऐप ओपन होने में। ऐप ओपन हो चुका है। अब यहाँ पर आपको सिंपली Dialer पर क्लिक करना है। Dialer पर जब आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर से एक बार स्क्रीन पर ऐसे ही टच कर देना है एंड यहाँ पर ये जो ऑप्शन आ रहा है इस ऑप्शन पर क्लिक करना है, बैकग्राउंड पर क्लिक करना है। अब यहाँ पर आपको पिक इमेज पर क्लिक करना है।
यहाँ पर आपको पिक इमेज पर फिर से क्लिक करना है। आपके mobile की गैलरी ओपन हो जाएगी तो जो भी photo आप अपना लगाना चाहते हैं Phone Dialer में उसको सिलेक्ट कर लीजिए। जैसे कि मैं यहाँ पर इस photo को सिलेक्ट कर लेता हूँ। जितना लगाना चाहते हैं उसको क्रॉप कर लीजिए यहाँ से, जितना भी photo आप लगाना चाहते हैं। उसके बाद में अप्लाई बटन पर क्लिक कर दीजिए और ओके कर दीजिए। तो आपके mobile के Phone Dialer में यहाँ पर से जो है ये photo लग चुका है। तो यहाँ पर से आपका जो Phone Dialer है यहाँ पर आपको क्लिक करना है। जो भी नंबर आप डायल करना चाहते हैं यहाँ से आप डायल कर सकते हैं। और इस तरह से स्लाइड करेंगे ये आपकी रिसेंट कॉल आ जाएंगी और इस तरह से फिर से करेंगे तो आपका कॉन्टैक्ट आ जाएंगे, जितने भी कॉन्टैक्ट आपके mobile में सेव हैं। तो इस तरह से दोस्तों आप यहाँ पर से अपने mobile के Phone Dialer और Contact list में apna photo laga sakte hain.